NewsClick पे आपका स्वागत है। हम उर्मिलेश से आज चर्चा करेंगे जो घोषणा पत्र पार्टियों की इस चुनाव के लिए निकला है। उर्मिलेश, पहला शुरू करते हैं जो सत्तारूढ़ दल है बीजेपी, उसके उसके घोषणा पत्र से। ये SANKALP PATRA भी कहा जा रहा है, फलाना धमाका नाम दिया जा रहा है। मैं पहला चीज़ इस पर आप, आपके साथ पूछना चाहता हूँ कि दो घोषणा पत्र में दो चीज़ होती है। एक जो है आप क्या करना चाहते हैं और दूसरी चीज़ होती है जो आप नहीं कह रहे हैं। तो इन जो चुप्पियाँ हैं ये भी इतनी अहमियत रखती है जितनी आप क्या घोषणा कर रहे हो। तो इन दो पहलू को ज़रा हमारे सामने उजागर करेंगे।
<clears throat> आपने बिल्कुल सही बात की प्रवीर, क्योंकि इसमें बहुत सारे मसलों पर चुप्पियाँ हैं। जैसे इसमें रोज़गार का रेफरेंस तो आया है, लेकिन रोज़गार पर आप क्या करेंगे? पिछली बार आपने क्या किया था?
आपने कहा था दो करोड़ पर साल, सालाना दो करोड़ हम नौकरी देंगे।
करोड़ करोड़ पर साल। अब आप सोचिए आपने कितनी करोड़ नौकरियाँ गंवाई हैं। अगर आप देख लीजिए 2014 से लेकर AAJ Tak की, हम <clears throat> अपनी बात नहीं कर रहे हैं, जो सरकारी अर्ध सरकारी संस्थान हैं, जो थिंक टैंक हैं, सिर्फ उन्हीं के आंकड़ों को अगर आप देखें तो हमने सिर्फ एक साल में 1.1 के आसपास, एक करोड़ के आसपास हमने नौकरियाँ गंवाई हैं। और यही नहीं, हमने अगर 2014 से लेकर अब तक का हिस्सा लगाएँ तो इससे बेतहाशा संख्या ज़्यादा है। नोटबंदी के बाद क्या हाल हुआ है उसका कोई आंकड़ा शायद उपलब्ध नहीं है, क्योंकि छोटी मझोली जो फैक्ट्रियां हैं, जो उपक्रम हैं, उनसे जो लोग बाहर किए गए उनमें से ज़्यादातर वापस नहीं आए। वे गांव में, छोटे कस्बों में या छोटे शहरों में जाकर छोटे-छोटे काम कर रहे हैं।
एक चीज़ पे आपको नज़र दे, देखना दे, देना होगा कि जैसे वार हुई है पाकिस्तान के खिलाफ BALAKOT के नाम पे, उसी तरह वार संख्याओं पर भी है कि जितने संख्याओं की जो ग्रुप ये आपके कमिटीज थे, डिपार्टमेंट थे, जिनका काम था तथ्य देना, जिसके आधार पे आप कुछ भी कर सकते हो, पर तथ्य सही होना चाहिए।
बिल्कुल, वहां भी उन्होंने नहीं करने दिया।
वहाँ पर तथ्यों को ऊपर छापने के ऊपर रुकावट है। देखिए, आप नोटबंदी की आपने बात की, उसका दो ढाई साल तक ये खबर नहीं दी गई कि कितने नोट वापस आए थे रिजर्व बैंक में। उससे साफ हो जाता कि काले धन अगर था तो वाइट में बदल गया डिमोनेटाइजेशन से, और कोई असर नहीं पड़ा।
और इस इस घोषणा पत्र में नोटबंदी का कोई आकलन नहीं है कि आपने इतना बड़ा फैसला किया, आपने कहा कि ये देश की अर्थव्यवस्था को बदल देगा, ये करप्शन ही नहीं केवल ख़त्म करेगा, काला धन को बिल्कुल होने नहीं देगा, काला धन वापस होगा। और फिर आपने जब कहा कि ये सब जब नहीं हो रहा था, जनता जब समझ गई, एक्सपोज हो रहे थे आप, तो आपका आपने कहा कि डिजिटल इंडिया को बढ़ावा देगा। ये सारी चीज़ें नहीं हुई, लेकिन इस चुनाव घोषणा पत्र में उसका कोई जिक्र नहीं है कि आपने डीमोनेटाइजेशन के जरिए क्या हासिल किया, जिसको आपने एक बड़े एजेंडे के तौर पे लिया था। दूसरी बात जो जो ज़्यादा महत्वपूर्ण हमें लगती है इस घोषणा पत्र की आ, कि ये शायद भारतीय जनता पार्टी के इतिहास का भी पहला घोषणा पत्र है जिसमें सामाजिक आर्थिक सवाल नहीं है। पहले शुरू में ही राष्ट्रवाद है, शुरू में ही सीमा की बात है, शुरू में ही सैन्य इश्यूज उठाए गए हैं। तो ये कुल मिलाकर राष्ट्रवाद, सीमा सुरक्षा, इससे ये संकल्प पत्र की शुरुआत होती है। और आज जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री इस देश के, जब वो अपनी पब्लिक मीटिंग्स में, अपनी रैलीज में लगातार बोल रहे हैं कि आप BALAKOT पर, PULWAMA पर, इन पर, उन पर वोट करेंगे, तो इसका मतलब साफ है कि उनके घोषणा पत्र की ये बातें, उनके संकल्प या पत्र की ये बातें और उनके भाषण जो वो फॉलो कर रहे हैं, इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। घोषणा पत्र पहली बार इस तरह का उन्होंने बनाया है जिसको संकल्प यात्रा कह रहे हैं, जिसमें सामाजिक आर्थिक सवाल बाद में है। यहाँ तक कि उनके तथाकथित जो कोर इश्यूज हैं, जो कम्युनल इश्यूज बहुत सारे, वो भी बाद में हैं, क्योंकि उनको लगता है कि उनके जो कम्युनल एजेंडा रहा है उससे ज़्यादा बड़ा कम्युनल एजेंडे के रूप में, ज़्यादा पोलराइजिंग जो एजेंडा के रूप में ये सवाल उठ रहा है PULWAMA का, क्योंकि दोनों लिंक्ड हैं। तो एक तरह से मंदिर के बजाय या मंदिर मस्जिद के झगड़े के बजाय उन्होंने इस बार PULWAMA, BALAKOT, AIR STRIKE, इसको सबसे ऊपर रखा है।
चुनाव पाकिस्तान के खिलाफ हो रहा है, ऑपोजिशन पार्टीज के खिलाफ नहीं हो रहा है।
बिल्कुल नहीं हो रहा,
वही एक कोशिश है इसमें, जिस तरह से आप बात कर रहे हैं उसको इसी तरह इलेक्शन को फ्रेम करने की कोशिश है।
बिल्कुल
साफ है कि model code of conduct BJP मान नहीं रही है और इलेक्शन कमीशन उसमें बड़ी कमज़ोरी दिखा रही है अपनी कि वो चुपचाप है कि आप कह दिया पहले कि आर्मी को चुनाव में मत लाइए, प्रधानमंत्री खुद ये कह रहे हैं। जब सीएम आदित्यनाथ ने कहा कि you had जिसको कहते हैं रैप ऑन द नकल्स, अब तो मोदी जी कह रहे हैं कि फुल, PULWAMA BALAKOT के नाम पे वोट दें।
मोदी की सेना।
तो ये एक फ्रेमिंग ऑफ द जो चुनाव की होती है वो फ्रेमिंग आपका दूसरी तरह का।
और आपने चूंकि प्रवीर चुनाव आयोग का आपने जिक्र किया, मैं एक बात बताऊं कि देश की सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ को मुझे लगता है कि इस चुनाव से सबक लेना चाहिए, बल्कि मुझे लगता है सबक पहले ही लेना चाहिए था, खासकर जब कई राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए पीछे, खासकर जब गुजरात का डेट जो है ना बाद में डिक्लेयर किया गया, दूसरे जो स्टेट असेंबलीज की हैं वो पहले कर दिया गया, सवाल उठे थे उस वक्त भी। शायद अगर शिद्दत के साथ इसको ले इसको लेकर रेजिस्टेंस बिल्ड किया गया होता, कार्रवाई की गई होती, तो शायद चीज़ें बदल सकती थीं। लेकिन इस बार सबक लिया है पार्टियों ने। CPIM ने खास तौर पे मैंने देखा कि उसके मेनिफेस्टो में जो बहुत सारी आ, बहुत सारी संस्थाओं के पुनर्गठन की बात जो की गई है, या उनको कैसे नए ढंग से शेप अप किया जाए, बेहतर बनाया जाए, रिफॉर्म्स कैसे किया जाए, उसमें निर्वाचन आयोग को भी CPIM ने लिया है अपने मेनिफेस्टो में। और आ, मैं समझता हूं कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को भी ये बात उठानी चाहिए कि कैसे भारत में निर्वाचन, आप देखिए हम लोग जे मैं तो पढ़ा हूँ जेएनयू में, एमए मैंने इलाहाबाद से किया, निर्वाचन आयोग जो वहाँ का बनता है, स्टूडेंट इलेक्शन कमीशन, वह भी जनरल बॉडी तय करती है।
है? लेकिन भारत का निर्वाचन आयोग जो बनता है उसको केवल सरकार तय करती है, ये एग्जिस्टिंग पोजीशन है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, भारत के संविधान के आर्टिकल 324 के तहत है। हम AAJ Tak नहीं समझ पाए कि अगर भारत नाम के इतने विशाल देश में एक इलेक्शन कमीशन है जिसमें इतनी पॉलिटिकल पार्टीज का भरोसा जिसमें है, वो इलेक्शन कमीशन केवल एक सरकार कैसे तय कर सकती है?
तो निष्पक्षता की एक बात।
तो ये जो CPIM ने अपने मेनिफेस्टो में प्रपोज किया है कि सरकार, जुडिशरी की तरफ का एक आदमी प्लस विपक्ष का एक आदमी, ये उसमें बॉडी में ज़रूर होने चाहिए और तब चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की जानी चाहिए। ये एक बहुत वेलकम और बहुत ज़रूरी सजेशन आया है।
तो और जो आप कह रहे थे कि बीजेपी की घोषणा पत्र में खास तौर से उनका पहला अंश जो है वो ज़्यादातर उग्र राष्ट्रवाद का और सामरिक शक्ति की बात करती है। इसके अलावा और कुछ मुख्य चीज़ें हैं जो आप जिसके बारे में बात करना चाहेंगे?
हाँ, देखिए, इसमें एक तो बीजेपी का घोषणा पत्र, जितनी बातें 2014 में उन्होंने की थी, चाहे वो विकास की बातें, रोजगार की बातें, आ, मसलों के हल करने की बातें, करप्शन की बातें, उनका कहीं कोई जिक्र नहीं है। रोजगार का जो जिक्र है वो बहुत बाद में आया है और रोजगार एक हल्के ढंग से आया है, उसमें कहीं ये नहीं बताया गया है कि रोजगार के लिए वो क्या करेंगे। जैसे CONGRESS में, CONGRESS पार्टी ने अपने मेनिफेस्टो में कम से कम ये बड़ी बात की है कि उन्होंने रोजगार के बारे में बताया है कि वो क्या करेंगे। उन्होंने उन्होंने आ, किसानों के मामले में उन्होंने बताया है कि वो क्या करेंगे, लेकिन किसानों के मामले में जो 2022 तक आमदनी दोगुनी करने की बात बीजेपी का घोषणा पत्र करता है, वो कैसे होगी ये नहीं बताया है। और मजे की बात यह है कि 2014 के घोषणा पत्र में भी यही बात की गई थी कि हम आमदनी किसानों की दोगुनी करेंगे। आपने पाँच साल में नहीं किया
तो पाँच साल में क्या किया ये नहीं बताया।
और, और इतना बुरा किया कि एग्रेरियन अनरेस्ट जो है और बढ़ा है देश में, ये इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स भी मानते हैं, सिर्फ पीजेंट ऑर्गेनाइजेशन ही नहीं कह रहे हैं। आप देखिए जो जिस तरह का हालात है आज, आज हमारे, हमारे, हमारे खेतिहर समाज में, वो अनप्रेसिडेंटेड है। और एक और उसमें कारण जुड़ा है बहुत सारे और कारणों के साथ। आज उत्तर भारत में, खासकर हिंदी हार्टलैंड में, किसानों का एक बड़ा हिस्सा, जहां बीजेपी की सरकारें हैं, किसानों का एक बड़ा हिस्सा अपनी फसल के नुकसान से तबाह है। और वो क्यों? क्योंकि गोवंश के रक्षण के नाम पर आपने गायों को, बैलों को और तमाम तरह के सांडों को आपने जिस तरह छुट्टा डाला है, आपको बताऊं, जितने लड़के दिल्ली से के टेलीविज़न चैनलों के गांव देहात से लौट के आ रहे हैं, सारे ये बता रहे हैं कि किसान इस सरकार के बिल्कुल खिलाफ हैं अनेक कारणों से। उसमें एक और कारण जो नया जुड़ा है, जो बिल्कुल ताज़ा, जो पहले की सरकारों के दौरान नहीं था, वो उनकी खेत में लहलहाती फसल का नुकसान। कई गांवों में किसानों ने ये कहा टेलीविज़न चैनल के रिपोर्टरों से, जो जाहिरत दिखा नहीं पा रहे हैं क्योंकि चैनलों पर एक तरह से प्रतिबंध है, आप सरकार पर कोई ऐसी रिपोर्ट न दिखाइए जो सरकार नाराज़ हो जाए।
उसमें सारे लोग कह रहे हैं, हम लोगों से जो बात होती है कि साहब हम लोग मजबूर हैं गन्ना की फसल उगाने के लिए, ये जानते हुए कि गन्ना में हमको ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, पैसे कम मिल रहे हैं और बहुत बाद में मिलते हैं। क्यों लगा रहे हैं गन्ना खेत में? क्योंकि गन्ना ही एक ऐसी फसल है जिसको पशु खा नहीं पाता, पशु उसमें घुस नहीं पाता, दाल खा लेता है, माने दाल का जो फसल है, अरहर है या वो है मटर है या दो कोई भी चीज़ हो, लेकिन वो गन्ने के फसल को डैमेज उतना नहीं करता जितना दूसरी फसलों को करता है।
अच्छा।
ये एक बहुत ताज़ा रिपोर्ट में एक रिपोर्टर ने हमें बताई। तो इतना बुरा हाल है इनकी पॉलिसीज़ की वजह से। और एक बात बताऊं, जैसे इन्होंने कहा कि अब देखिए CONGRESS ने अपने घोषणा पत्र में, लेफ्ट पार्टी तो पहले से कहती रही है, सिक्स परसेंट एजुकेशन पर उन्होंने कहा है कि जीडीपी का खर्च करेंगे। हेल्थ केयर के बारे में CONGRESS पार्टी ने संभवतः पहली बार लेफ्ट की पोजीशन ली है, और वो ये कि हम पब्लिक जो खर्च है, यानी सरकार की तरफ से जो खर्च है उसको बढ़ावा देंगे। एक तरह से आयुष्मान भारत को उन्होंने पूरी तरह खारिज किया है, क्योंकि ये बीमा आधारित स्वास्थ्य योजना भारत जैसे मुल्क के लिए बिल्कुल एक, एक मूर्खतापूर्ण कदम है। तो CONGRESS पार्टी के जो मेनिफेस्टो में बातें हैं उनका कहीं कोई काट नहीं है, जबकि CONGRESS का मेनिफेस्टो पहले आया, बीजेपी का बाद में आया। अगर उनकी इच्छा थी कि हम जनता में ये विकल्प ले जाएं कि CONGRESS से बेहतर हमारे पास कुछ है देने को, हम सरकार में हैं, लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया।
आपने ये बड़ा अच्छी बात, बहुत अच्छी बात कही कि लेफ्ट के मेनिफेस्टो से लगता है कुछ चीज़ें CONGRESS सीखे हैं। तो क्या लगता नब्बे के दशक से जो शुरुआत हुई थी CONGRESS की, जो रुझान नियो लिबरलाइजेशन की बात कही जाती है, उसमें नरसिम्हा राव, मनमोहन सिंह दोनों कर्णधार थे।
या
मनमोहन सिंह तो बाद में प्राइम मिनिस्टर रहे यूपीए के, यूपीए वन, यूपीए टू में। तो ये रुझान से क्या मुक्त होगा? ये सिर्फ चुनावी दांव पेच है, ये क्या लगता है आपको?
प्रवीर, बहुत दिलचस्प सवाल है और भारत की अर्थनीति का ही नहीं उसकी राजनीति का भी मैं समझता हूं कि ये सवाल बहुत रिलेवेंट सवाल है, क्योंकि मुझे CONGRESS पार्टी के इस मेनिफेस्टो में जिस दिन जारी हुआ मैं देख रहा था कि मनमोहन सिंह जी बैठे थे, पी चिदम्बरम बैठे थे, जो दोनों नव उदारवादी अर्थतंत्र के पैरोकार हैं और भारत में आर्थिक सुधारों और जो संरचनात्मक बदलाव हुए या उसकी हमेशा पैरवी करते रहे। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि जो मेनिफेस्टो उनके हाथों जारी हुआ उसमें दोनों कहीं नहीं है, उसमें आपको उनकी छाप नहीं दिखाई देती। उसमें अगर कोई छाप दिखाई देती है तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन, थॉमस पिकेटी या जो भारत के लेफ्ट लोग हैं, चाहे वो आप उनको लेफ्ट लिबरल कह लीजिए या लेफ्टिस्ट कह लीजिए, जो भी आप कहें, ऐसे अर्थशास्त्री
मतलब जिसको जिसको एंटी नेशनल आप बीजेपी कहती है।
कहा जाता है, तो ऐसे अर्थशास्त्रियों की उसमें झलक है, चाहे वो प्रभात पटनायक हो या दूसरे और लोग हों, इस तरह के जो अर्थशास्त्री हैं, तो अमर्त्य सेन, थॉमस पिकेटी, प्रभात पटनायक, इस टाइप के जो अर्थशास्त्री हैं या भारत के समाज को जिस तरह वो देख रहे हैं, ज्यांद्रे, इस तरह के लोगों का उस पर साफ साफ झलक दिखाई देती है। और मुझे लगता है कि ये एक मेजर शिफ्ट है CONGRESS पार्टी के सोच में, क्योंकि ये महज कागज़ पर नहीं है। हाल के वर्षों से अगर देखा जाए तो RAHUL GANDHI अपनी माँ या अपने पिता या अपने पहले के जो उनके प्रधानमंत्री रहे नरसिंह राव वगैरह, इनसे अलग भाषा बोलते नजर आ रहे हैं। उनके पास पार्टी ऑपरेटर्स तो नहीं है इसको लागू कराने का, उनके पास ऐसे लोग नहीं हैं जो वो बोल रहे हैं उसके बिल्कुल अनुकूल उनका मानस हो, मिजाज हो। क्योंकि अभी भी CONGRESS पार्टी में फ्यूडल्स या हायर मिडिल क्लास या अपर कास्ट का एक खुशहाल तबका वो हावी हैं उसके स्ट्रक्चर में, पार्टी के स्ट्रक्चर में, जो इस सोच के उलट हैं। लेकिन शिक्षा पर 6 परसेंट खर्च करने की बात दौलत सिंह कोठारी ने 1964-65 में की थी और हम कांग्रेसी सरकारों ने उसको कभी नहीं लागू किया। लेकिन आज की तारीख में वो कह रहे हैं तो मुझे लगता है इसको सीरियसली लेना चाहिए।
तो शायद <clears throat> शायद कुछ बदलाव <clears throat> चिंता में सोच में आ रहा है, देखना पड़ेगा बदलाव होगा नहीं होगा, क्या करेंगे, क्योंकि अगर आप कमलनाथ को देखें मध्य प्रदेश में तो ज़रूर इस पे जिज्ञासा रहती है।
6 परसेंट उनके सोच में बदलाव दिखता है।
तो मैं आप इसका और एक चीज़ कहना चाहूँगा कि क्या लगता है तब दोनों तीनों, क्योंकि हम CPM और लेफ्ट की भी घोषणा पत्र अगर देखें तो अभी भी हिंदुस्तान के राजनीति में, भारतवर्ष के राजनीति में दो पोल्स हैं, एक पोल लेफ्ट और एक पोल एक्चुअली BJP राइट। CONGRESS कभी इधर कभी उधर झुक रही है, पर वाकई पोल्स राइट और लेफ्ट दो ही है, और CONGRESS इसके बीच में एक अलग अस्तित्व अपना लिबरल कंस्टिट्यूएंसी को लेके एक जिसको कहते हैं एक लिबरल ढांचा को बनाने से अलग से इस तरह से कायम नहीं कर पाया।
एकदम ये सही बात है और मैं मानता हूँ, मैं उन बहुत ही उन कम लोगों में हूँ, माइनॉरिटी में हूँ इस सोच का, खासकर जर्नलिज्म में या हिंदी के लेखन में, जिनका मानना है कि भारत में लेफ्ट पार्टीज कमज़ोर भले हो गई हैं, वो भले ही आज हाशिए पर मानी जा रही हैं, लेकिन जो राष्ट्रीय वैचारिकी है, यानी जो नेशनल, उसको हिंदी अंग्रेजी में कहेंगे जो नेशनल डिस्कोर्स है, उसमें अगर देखा जाए तो आज भी लेफ्ट एक मजबूत ताकत है। और यही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी सबसे अधिक अगर चिढ़ती है किसी से तो वो उन लोगों से चिढ़ती है जो भारत को एक जनपक्षी, प्रगतिशील, लोकतांत्रिक, सेकुलर भारत के निर्माण का सपना जिनके पास है और जिनके पास उस तरह का एजेंडा है। क्या मतलब इसका? वो इसका मतलब है लेफ्ट एंड लोकतांत्रिक फोर्सेज, जो डेमोक्रेटिक फोर्सेज हैं, जो लेफ्ट की अगुवाई वाली। तो पार्टी स्ट्रक्चर कमजोर हुए हैं, उनका संगठन कमजोर हुआ है, उनके पास सरकारें कम हुई हैं, लेकिन विचारधारा के स्तर पर लेफ्ट आज भी बीजेपी को चुनौती देने वाली एकमात्र बड़ी शक्ति है। ये बात वो बीजेपी भी मानती है और ये समझती है, इसीलिए वो टुकड़े टुकड़े गैंग कहती है उन सभी लोगों को जो इस तरह के हैं। वो अमर सेन को भी कह देती है टुकड़े टुकड़े गैंग, वो ज्यांद्रे को गिरफ्तार कर हिरासत में ले लेती है। यानी इस तरह के जो लोग हैं। तो ये क्या बताता है? ये बताता है कि देखिए एक बड़ी बात और हुई है।
जो लेफ्ट और राइट के बीच में जो एक आ, आ, एक दौर में जो रीजनल पार्टीज इमर्ज की थी, खासकर हिंदी हार्टलैंड में सामाजिक NYAY के नाम पर, मंडल के नाम पर, उनके जो राजनीतिक प्रभावमंडल था, था एक जमाने में, जिससे काफ़ी दलित ओबीसी लड़के या नौजवान या किसान प्रभावित हुए थे, वो धीरे धीरे उनके प्रति मोहभंग हुआ है। और हाल के तीन चार वर्षों में, पाँच वर्षों में, खासकर MODI राज में, उनके जो कामकाज हैं इस तरह की पॉलिटिकल पार्टीज के, उनसे गहरा मोहभंग हुआ है ऐसे लोगों का। तो एक वैक्यूम है आज, और CONGRESS पार्टी मुझे लगता है उस वैक्यूम को हासिल करने की या उसको उसको भरने की कोशिश कर रही है with that left secular ideological mind. और उसी उसमें वो सब, हाँ उसमें जी उसमें वो सफल होगी कि नहीं होगी मैं नहीं जानता, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि उसके पास स्ट्रक्चर नहीं है उस आइडियोलॉजिकल पोजीशन को कैरी करने का।
देश से कम देश। फिर भी घोषणा पत्र में घोषणा पत्र में एक झलक इसकी।
जी जी जी। तो ये एक अजीब दौर है जब राइट और लेफ्ट के बीच में बहुत सारी बहुत सारी पार्टियां हैं, बहुत सारे दल हैं, लेकिन एक ठोस विकल्प नहीं बना है।
अगले बार आपसे बातचीत करेंगे आइडेंटिटी पॉलिटिक्स क्यों कमज़ोर हुई है एक हिसाब से और रीजनल पार्टीज क्यों कमज़ोर हुई है। पर आज हमारे साथ इन इन चीज़ों को बात करने के लिए धन्यवाद। आज के लिए इतना ही काफ़ी। आप देखते रहिएगा NewsClick.